ऑडिट न केवल हमें जांच करने में मदद करती है, पर हमारी गलतियां भी कम करने में बहुत मदद करती है। यह है हमारा थीम आज का thirty fourth week of pregnancy in our series 40 tips to 40 weeks. Welcome, मैं हूं Dr Mukesh Gupta, स्त्री रोग विशेषज्ञ, Le'Nest मलाड मुंबई से। जब हम ऑडिट शब्द का प्रयोग करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है हमारा फाइनेंशियल ऑडिट या हमारे इनकम टैक्स का ऑडिट। वेल, केवल वही ऑडिट नहीं होता। हमारे जीवन में फाइनेंस के अलावा हमारे हेल्थ के लिए भी ऑडिट बहुत ज़रूरी है। जब हम कहते हैं हेल्थ केयर में ऑडिट, सो हम ये देखते हैं कि कैसे एरर्स एंड ओमिशंस कम किया जाए, ये ऑडिट करके देख कर कि सब चीज़ परफेक्ट है कि नहीं। तो ये जो हम जांच करते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि क्या-क्या रिस्क फैक्टर्स है। तो सबसे पहला ऑडिट जो इस वक्त हमें करना है वो है कि बेबी का ग्रोथ और डेवलपमेंट का ऑडिट, यानी बच्चा जो आपके गर्भ में पनप रहा है उसका ग्रोथ सही है कि नहीं, उसका डेवलपमेंट सही हो रहा है कि नहीं, उसका वजन सही बढ़ रहा है कि नहीं, उसे ब्लड फ्लो बराबर जा रहा है कि नहीं, उसके चारों तरफ जो लाइकर है, बॉडी के चारों तरफ जो फ्लूइड जो हम कहते हैं वो अप्रोप्रिएट है कि नहीं, and last but not the least baby अंदर ओवरऑल सही है कि नहीं। इसके अलावा हम मदर की हेल्थ का ऑडिट करते हैं, देखते हैं कि उनकी बाकी सारी चीज़ें for example haemoglobin, sugar, blood pressure, ये सब सही है कि नहीं, जिससे कि उनके रिस्क फैक्टर्स आइडेंटिफाई हों और डिलीवरी के समय हमें कॉम्प्लिकेशंस होने की संभावना कम हो जाए। हम हॉस्पिटल में जब ऑडिट के बारे में बात करते हैं, जैसे हमारे Le'Nest में हम रेगुलर ऑडिट प्रोटोकॉल्स रखते हैं, ये देखने के लिए कहीं कोई गलती ना हो जाए या कोई चीज़ नियर मिसेस जिसे हम कहते हैं कि गलती हुई तो नहीं है लेकिन ऐसी परिस्थिति में गलती हो सकती है, इसका हम रेगुलर ऑडिट करते हैं जिससे कि रिस्क एंड कॉम्प्लिकेशंस कम हो जाए और आउटकम बेहतर हो जाए। हेल्थ केयर का एक बेसिक रूल है, अगर हम वेरियस डिफरेंट एक्रेडिटेशंस के लिए अप्लाई करते हैं तो ये चीज़ हमारा स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। इस प्रकार से आपके दिमाग में ये हमेशा चलना चाहिए कि न केवल हॉस्पिटल, न केवल आपकी हेल्थ, पर आपके घर में भी आपको ऑडिट करना है। ऑडिट घर में मतलब आपका घर बच्चे के लिए सेफ़ है कि नहीं, क्या सारी चीज़ें बच्चों के लिए वातावरण सेफ़ बना दिया गया है कि नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई ऐसी चीज़ है जो बच्चे को चोट लगे या करंट लग सकता है या कोई केमिकल्स है या एसिड है जो नीचे पड़ा हुआ है जो नहीं होना चाहिए बच्चों के रीच में। ये सारी चीज़ें आपको चेक करनी चाहिए। याद रखें, ऑडिट करने से, जांच करने से आप कई चीज़ें अपने अंदर बेहतर इंप्रूव कर सकते हैं, न केवल आपके फाइनेंशियल हेल्थ के लिए बट ऑल्सो आपके फिजिकल, इमोशनल, साइकोलॉजिकल और एनवायरमेंटल वेलबींग के लिए। Thank you very much.